Recently murdered Sukhdev Singh Gogamedi, जिनके खुद के खिलाफ ऑलमोस्ट 30 क्रिमिनल केसेस रजिस्टर्ड हैं, ये कौन थे? Let's get to know. मंगलवार के दिन राष्ट्रीय राजपूत करनी सेना के अध्यक्ष सुखदेव सिंह गोगामेडी की हत्या हो गई। श्यामनगर जयपुर के अंदर बने उन्हीं के घर के अंदर घुसकर दो लोगों ने उन पर अटैक किया। इन दोनों लोगों को पुलिस ने आइडेंटिफाई किया है, जिनमें से एक का नाम है नितिन फौजी और दूसरे सस्पेक्ट का नाम है रोहित राठौर। सुखदेव सिंह की बात करें तो ये राजपूत करनी सेना के मेंबर थे, लेकिन इन्हें उस पार्टी से निकाल दिया गया था क्योंकि इनके कुछ डिफरेंसेस थे पार्टी के फाउंडर्स के साथ में, जिसके बाद 2015 में इन्होंने खुद की ऑर्गेनाइजेशन राष्ट्रीय राजपूत करनी सेना फॉर्म की। इनकी एक क्रिमिनल हिस्ट्री भी है। इनके खिलाफ murder, gang rape, illegal weapon supply, kidnapping जैसे 30 केसेस रजिस्टर्ड हैं। इनके डेथ के कुछ ही टाइम बाद गैंगस्टर रोहित गोदारा, जो लॉरेंस बिश्नोई गैंग के मेंबर हैं, उन्होंने इस पूरे इंसिडेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी ली एक फेसबुक पोस्ट के जरिए। सुखदेव सिंह के सपोर्टर्स ने पूरे राजस्थान के अंदर प्रोटेस्ट ऑर्गेनाइज किए, जिसके अंदर उनकी उनकी वाइफ शीला शेखावत ने भी पार्टिसिपेट किया। इनके सपोर्टर्स का कहना है कि जब तक उन दो सस्पेक्ट्स का एनकाउंटर नहीं होगा, वो ना ही तो ये प्रोटेस्ट खत्म करेंगे और ना ही राजस्थान के मुख्यमंत्री की शपथ होने देंगे। इसी के साथ उन्होंने राजस्थान बंद का भी ऐलान किया। Now, criminalization of politics has always been a major issue in India. What do you think about this incident? Do let me know in the comment section, and for more such informative videos, keep following.